कि यूटिली मीज में आप सब दर्चेकों के सवगत है मैं आपके साथ इल्यास बड़ेखर मैं आप से फिर से कह रहा हूँ कि तशग्दुद वाइलेंस रास्ता नहीं हो सकता है तशद्द और वाइलेंस रास्ता नहीं हो सकता है हम को जमूरियत में रएकर अपने मसायल को हल करना है मैं आपके दर्मियान में खड़े होकर आज उदेपूर में जो हमारे खिंदू भाई का किसी दो नौजवानों ने उसका खतल किया मैं उसका खुला खुला कंडम करता हूँ किसी को खतल करने की अजाज़त नहीं है चानून में कोई किसी को नहीं मार सकता हम चानून को अपने हाथ में नहीं लेंगे हाँ यकीनन हम दुबारा मुतालबा करते है कि नुपूर शर्मा को भारत के आई पी सी, सी आर पी सी के खानून के तहट एक्शन लिया जाए, गिरफ़तार किया जाए मगर खानून कोई हाथ में नहीं ले सकता किसी को आप नहीं मार सकते याद रखो ये जरूम है, ये जलूम है जिस तरह कोई किसी अखलाख को नहीं मार सकता उसी तरह उदेपूर के कोई टेलर को नहीं मार सकता जिस तरह कोई पीलू खान को नहीं मार सकता उसी तरह कोई उदेपूर के टेलर को नहीं मार सकता जिस तरह कोई रखबर को नहीं मार सकता उसी तरह उदेपूर के टेलर को कोई नहीं मार सकता जिस तरह को यहाँ पे जुनायत को नहीं मार सकता उसी तरह उदेपूर के हमारे हिंदु भाई को नहीं मार सकता जिस तरह किसी को गोश के जाम पर नहीं मार सकता उसी तरह उदेपूर के हमारे टेलर भाई को कोई नहीं माच सकता हम मजम्मत करते हैं हम कंडेम करते हैं मैं भोपाल की जन्ता से अपील करूँगा कि अगर आप उदेपूर के खतल करने वालों कोई मजम्मत करते हैं कंडेम करते हैं तो मेरे साथ नारा लगाये इनसाफ जिन्दाबाद खतल मुर्दाबाद भारत का संभीधान जिन्दाबाद भारत का संभीधान जिन्दाबाद ये हमारा पैगाम होना चाहिए मैं मीडिया के लिए नहीं कह रहा हूं बहस्यत एक भारत के अवल दर्जे के शेरी के कह रहा हूं कि हम तशद्द को कभी नहीं मानते हैं वाइलेंस की कोई जगा नहीं है जिन्होंने हरकत की वो खलत हरकत की वो कंडेमनेवल हैं मुसकी मजब मत करते हैं बलके अमराजिस्तान की सरकार से मुतालबा करते हैं कि उनके खिलाफ जो भारत का IPC, CRPC है उसके खिलाफ सख्ट एक्षन लिया जाए और मेरे अजीज दोस्तों और बुज़रगों याद रखो मेरी इस बात से अगर हम अल्ला के रसूल सलल्ला के उमती है उनके खुलाओं है तो उम्मीद मत तोड़ो नौजवानो उम्मीद मत छोड़ो उम्मीद को अपने हाद से जाने मत दो याद रखो उम्मीद मर्दे मौमी हैं खुदा के रासदानों में उम्मीद को कभी मत छोड़ो उम्मीद को जिन्दा रखो अल्ला के साम में हाथ पहला कर गिर्गरा कर दुआ करते रहो अल्ला की रहमत जोश में आएगी और तुम ये समझो मेरी इस बात को ये जो बादल हैं जल्म के ना इनसाफी के इन्शालला ये हगेंगे जरूर इन्शालला हुदाला